जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों हमारे पास ये vaccume cleaner dong cheng का थर्टी लीटर कॉमर्शियल मौजूद है, जिसको लिए हमें लगभग छः से सात महीने हो चुके हैं और इसमें छोटी सी प्रॉब्लम आ गई थी, तो इसको ओपन करके मैं यहाँ पे देख रहा हूँ, जिसमें दोस्तों मैं आपको भी जानकारी दूंगा कि अगर आपका vaccume cleaner कभी ख़राब होता है तो आप इसको किस तरीके से आसानी से खोल सकते हैं। ठीक है, तो आप बारी बारी देखते जाइए किस तरीके से क्या हो रहा है। ठीक है, बहुत ही आसान है दोस्तों, इसमें घबराने वाली कोई भी बात नहीं है। धीरे धीरे दोस्तों एक एक चीज़ें खोली जाती है। तो सबसे पहले यहाँ पे जितने भी पेच लगे हुए हैं तो उसको एक एक करके खोलते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए आप कि एक नया पोर्शन स्टार्ट हो जाता है जिसमें आपको लीड वायर भी दिख जाती है। ठीक है दोस्तों, इसको खोलने के बाद आपको यहाँ पे एक और पेच मिल जाएगा जिसको आपको खोलना पड़ेगा। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे मोटर दिखने लगेगा। ठीक है, तो यहाँ पे वो वाली पेच भी खुल गई है। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ मोटर का लुक देख सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पे मोटर अवेलेबल है, आप देख सकते हैं। और ये साइड में दोस्तों ये फोम का फ़िल्टर लगा हुआ होता है। ठीक है, तो कभी-कभी दोस्तों ये बहुत ही अलग तरीके से आवाज़ करने लगा था, तो इसको मैंने सोचा कि इसका फ़िल्टर साफ़ कर दिया जाए। तो इसको साफ़ करके दोस्तों मैंने फिर वैसे ही लगा देता हूँ और फिर पैकिंग कर देता हूँ। बाकी अगर आपको कभी भी वायर वगैरह कटा रहे तो आप इस तरीके से इसको करके कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों चलते हैं, आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।